Welcome student in online classes of Divine Public School. Student, आज हम क्लास टेंथ के chapter 11 T ratios of some particular angle का Part 5 वीडियो पेश कर रहे हैं, जिसमें हम एक्सरसाइज 11 ए से रिलेटेड कुछ एक्सरसाइज प्रॉब्लम को आपके सामने रिप्रेजेंट कर रहे हैं और उस पर डिस्कस करने जा रहे हैं। स्टूडेंट, जैसा आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये चैप्टर 11, ये चैप्टर 11 का Part 5 और लास्ट वीडियो है स्टूडेंट क्लास टेंथ के लिए। चैप्टर का नाम है student T ratios of some particular angles. Student यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये क्वेश्चन नंबर 20 है चैप्टर 11 का आर एस अग्रवाल का। In the adjoining figure triangle A B C is right angled triangle in which angle B equal to 90 degree and angle A equal to 30 degree and A C equal to 20 centimetre. Find first question B C and second question A B. Student यहाँ पे देख पा रहे हैं इसके सोल्यूशन में यहाँ गिवन है triangle A B C is a right angle triangle, angle B equal to 90 degree जो ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है and angle A equal to 30 degree यहाँ पर देख पा रहे हैं। एंड स्टूडेंट यहाँ पर ए सी इक्वल टू दिया है 20 सेंटीमीटर। ये सारी बातें स्टूडेंट यहाँ क्वेश्चन में ऊपर गिवन है। तो स्टूडेंट इसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे फिगर बना लिया। ये फिगर ऑलरेडी बुक में गिवन है स्टूडेंट। इस तरह से स्टूडेंट यहाँ पर A equal to 30 degree, B equal to 90 degree, A C की वैल्यू जो दिया हुआ है, जो वास्तव में फिगर में हाइपोटेनस है, वह 20 सेंटीमीटर दिया हुआ है स्टूडेंट। स्टूडेंट ये 30 डिग्री जो है यही थीटा है, तो आपको मालूम है थीटा के अपोजिट साइड परपेंडिकुलर होता है, यानी कि स्टूडेंट इस फिगर में बी सी परपेंडिकुलर है और ए बी बेस है और हाइपोटेनस की वैल्यू 20 सेंटीमीटर दी हुई है। तो स्टूडेंट पहला क्वेश्चन कह रहा है कि हमें बी सी निकालना है, यहाँ पे देख पा रहे हैं बी सी। स्टूडेंट पहले हम ये पता करेंगे कि इस फिगर में बी सी है क्या। तो स्टूडेंट बी सी जो है वो परपेंडिकुलर है और दूसरी बात ये देखेंगे स्टूडेंट कि कौन सी साइड की वैल्यू दी हुई है। तो स्टूडेंट हम देख रहे हैं हाइपोटेनस की वैल्यू दी हुई है, यानी कि स्टूडेंट हमें बीसी निकालना है और एसी की वैल्यू दी हुई है। तो हम बीसी बाई एसी के बारे में पता करेंगे कि वह कौन सा टी रेशियो होता है। तो स्टूडेंट हमें मालूम है साइन थर्टी डिग्री, यहाँ पे थर्टी डिग्री है, अगर थीटा होता है तो स्टूडेंट यहाँ साइन थीटा लेते, यहाँ थर्टी डिग्री है थीटा की जगह पे, इसलिए हमने साइन थर्टी डिग्री लिया है स्टूडेंट। और sine thirty degree equal to होता है perpendicular by hypotenuse. Student perpendicular को अगर इस फिगर में नेम देखें तो वो बीसी है, तो स्टूडेंट यहाँ पे बीसी दिखाई दे रहा है। हाइपोटेनस के बारे में देखें स्टूडेंट तो यहाँ पे एसी दिखाई दे रहा है, तो स्टूडेंट यहाँ पे हमने एसी ले लिया है। स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देख पा रहे हैं student sine thirty degree equal to हो जाएगा बीसी की वैल्यू हमें मालूम नहीं है स्टूडेंट, तो हमने जस्ट बीसी लिख दिया और एसी की वैल्यू स्टूडेंट ट्वेंटी सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो इस तरह से स्टूडेंट यहाँ पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पे बीसी की वैल्यू नहीं दी हुई है, एसी की वैल्यू ट्वेंटी दी हुई है स्टूडेंट, ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो स्टूडेंट यहाँ से हमने साइन थर्टी डिग्री का वैल्यू रखा, साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है one by two equal to इधर से बी सी बाई ट्वेंटी। तो हमने यहाँ से इसका उधर ले जा करके इधर ले जा करके क्रॉस मल्टीप्लाई किया स्टूडेंट। तो इस तरह से बी सी की वैल्यू होती है twenty multiply one by two, two से ट्वेंटी कैंसिल हो रहा है स्टूडेंट, तो टेन बच रहा है। इस तरह स्टूडेंट यहाँ बॉक्स में देख पा रहे हैं कि जो बीसी की वैल्यू आई है वह टेन सेंटीमीटर आई है। सिमिलरली स्टूडेंट यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन है वो ए बी के बारे में पूछ रहा है। तो स्टूडेंट फिगर में देखेंगे कि ए बी है क्या, तो स्टूडेंट देख पा रहे हैं फिगर में ए बी जो है स्टूडेंट वो बेस है और कौन सा साइड दिया हुआ है स्टूडेंट, तो देख पा रहे हैं हाइपोटेनस गिवन है, यानी कि ए बी और ए सी में क्या रिलेशन है स्टूडेंट। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ए बी और ए सी में जो रिलेशन है स्टूडेंट वो कॉस थर्टी डिग्री का है। यहाँ फिगर में आप देख पा रहे हैं और क्वेश्चन में भी देख पा रहे हैं। तो cos thirty degree equal to होता है बेस बाई हाइपोटेनस। तो बेस का इस फिगर में देख पाए स्टूडेंट, इस फिगर में जो बेस है वो ए बी है स्टूडेंट और जो हाइपोटेनस है स्टूडेंट ए सी है। तो इस तरह से student cos thirty degree cos thirty degree equal to base by hypotenuse. Base का नाम है स्टूडेंट ए बी और हाइपोटेनस का नाम है स्टूडेंट ए सी। ए सी की वैल्यू यहाँ पे देख पा रहे हैं स्टूडेंट ट्वेंटी सेंटीमीटर दी हुई है। तो student cos thirty degree equal to हो जाएगा ए बी बाई ए सी की वैल्यू ट्वेंटी दी हुई है स्टूडेंट। तो यहाँ से ए बी इक्वल टू हो जाएगा यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 20 multiply cos 30 degree student, A B equal to हो जाएगा 20 मल्टीप्लाई कॉस 30 डिग्री का वैल्यू होता है student under root three by two, जैसा यहाँ देख पा रहे हैं 2 से 20 कैंसिल हो जाएगा स्टूडेंट, तो 10 अंडर रूट थ्री आएगा। इस तरह से स्टूडेंट यहाँ पर ये वैल्यू देख पा रहे हैं कि ए बी की वैल्यू 10 रूट थ्री सेंटीमीटर आया है स्टूडेंट, और यहाँ पे बी सी का वैल्यू यहाँ पर 10 सेंटीमीटर आया है स्टूडेंट। तो स्टूडेंट इस तरह से इस क्वेश्चन को आप देख पा रहे हैं। इस यह क्वेश्चन नंबर 20 है स्टूडेंट, आर एस अग्रवाल का चैप्टर 11 का। स्टूडेंट इसी से रिलेटेड यही क्वेश्चन के पैटर्न पे हम आपको दो क्वेश्चन होमवर्क में दे रहे हैं। यहाँ पे देख रहे हैं होमवर्क में आपको दिया जा रहा है। ये आर एस अग्रवाल का क्वेश्चन नंबर 21 है स्टूडेंट। इस क्वेश्चन में दिया हुआ है सेम क्वेश्चन इसी तरह का है। In the adjoining figure triangle A B C is right angled at B and angle A equal to 30 degree. If BC equal to 6 centimeter, find first AB and second AC. Student इसका फिगर हमने यहाँ पे बना दिया है। ये बी पर 90 डिग्री है स्टूडेंट, ए की वैल्यू 30 डिग्री दी हुई है स्टूडेंट। ऊपर वाले क्वेश्चन में स्टूडेंट हाइपोटेनस की वैल्यू दी हुई थी, लेकिन यहाँ पे स्टूडेंट परपेंडिकुलर की वैल्यू दी हुआ हुआ है 6 सेंटीमीटर। ये बेस होगा क्योंकि थीटा का अपोजिट साइड परपेंडिकुलर होता है स्टूडेंट, और ये 90 डिग्री का अपोजिट साइड हाइपोटेनस होता है स्टूडेंट, और ये बेस हो गया है स्टूडेंट। तो इस तरह से ये फिगर जो है, ये फिगर जो देख पा रहे हैं यह क्वेश्चन नंबर 21 का है। सिमिलरली स्टूडेंट यहाँ पे देख पा रहे हैं ये क्वेश्चन नंबर 22, ये भी आर एस अग्रवाल का ही है, चैप्टर 11 ए का। स्टूडेंट यहाँ पे भी वही सेम उसी तरह का क्वेश्चन है। In the adjoining figure triangle A B C is right angled at B and angle A equal to 45 if AC equal to 3 under root three centi three under root two centimeter, then find first BC and second AB. Student यहाँ पे ये, ये 30 डिग्री दिया है, यहाँ पर ए 45 डिग्री दिया है स्टूडेंट। तो इसके सामने वाला अपोजिट साइड ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, यानी कि स्टूडेंट BC परपेंडिकुलर हो जाएगा राइट एंगल ट्रायंगल में, और AB स्टूडेंट बेस हो जाएगा। हाइपोटेनस की वैल्यू यानी कि AC की वैल्यू दी हुई है स्टूडेंट 3 अंडर रूट टू सेंटीमीटर। तो इस तरह से स्टूडेंट ये question number 21, question number 22, question number 20 के बेस्ड पर ही जो आप यहाँ देख पा रहे हैं इसी के बेस्ड पर है। आप बड़ी ही आसानी से इस क्वेश्चन को, इन दोनों क्वेश्चन को कर सकते हैं। इस तरह से स्टूडेंट इस एक्सरसाइज का एक लास्ट क्वेश्चन है।
यह एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व है स्टूडेंट। इसी से रिलेटेड हम एक क्वेश्चन भी आपको होमवर्क में देंगे स्टूडेंट। लेकिन यह स्टूडेंट इस तरह का क्वेश्चन आपके PT one, PT to और बोर्ड एग्जाम के लिए बड़ा ही इम्पोर्टेंट है स्टूडेंट। इस तरह का क्वेश्चन कई बार बोर्ड एग्जाम में स्टूडेंट सीबीएसई बोर्ड की class 10th में कई बार पूछा है और ये भी क्वेश्चन पूछा है स्टूडेंट, यानी कि ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और जो इससे रिलेटेड हम आपको होमवर्क देंगे स्टूडेंट वो भी आपके लिए इम्पोर्टेंट होगा और दोनों ही बोर्ड परीक्षा में पूछे गए क्वेश्चन हैं। स्टूडेंट जैसा स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, if six x equal to sec theta and six by x equal to tan theta, find the value of nine in a bracket x square minus one by x square. तो इस तरह से देख पा रहे हैं स्टूडेंट सोल्यूशन में गिवन है, ये जो दिया हुआ था six x equal to sec theta, तो हमने यहाँ पे लिख दिया six x equal to sec theta, इसे इक्वेशन वन मान लिया स्टूडेंट, आपको भी ऐसे मान लेना चाहिए। और सेकेंड दिया था six by x equal to tan theta, तो स्टूडेंट हमने six by x equal to tan theta कर दिया, इसे इक्वेशन सेकेंड मान लिया। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए स्टूडेंट तो गिवन इक्वेशन को दो इक्वेशन बनाना चाहिए, एक बार दोनों को ऐड करना चाहिए स्टूडेंट और एक बार दोनों को सब्ट्रैक्ट करके उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी चाहिए, जो हम नीचे आपको दिखा रहे हैं। स्टूडेंट इन दोनों इक्वेशन को बना लिया। अब एक बार यहाँ पे देख पा रहे हैं स्टूडेंट, हम यहाँ पे देख पा रहे हैं ऐड कर रहे हैं, adding equation first and second, आपको भी ऐड करना पड़ेगा जो नीचे के क्वेश्चन में हम आपको होमवर्क देंगे student. Adding equation one and second we get, तो स्टूडेंट इन दोनों को ऐड किया तो ये हो गया six x plus six by x equal to, इन दोनों को ऐड किया तो sec theta plus tan theta. तो इस तरह से स्टूडेंट ये वैल्यू मिल गई six x plus six by x equal to sec theta plus tan theta. Student इन दोनों में से हमने सिक्स कॉमन ले लिया तो यहाँ पर बचेगा student x plus one by x equal to in a bracket sec theta plus tan theta. इसे स्टूडेंट हमने इक्वेशन थर्ड मान लिया। एडिंग करने के बाद जो फाइनल मिला उसको हमने इक्वेशन थर्ड मान लिया। फिर स्टूडेंट इसी फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन को हम सब्ट्रैक्ट भी कर रहे हैं, तो subtracting second from one we get, हमने सेकंड में से फर्स्ट को घटाया है स्टूडेंट, यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो स्टूडेंट यहाँ से सब्ट्रैक्टिंग सेकेंड फ्रॉम फर्स्ट कि फर्स्ट में से सेकेंड को घटाया है स्टूडेंट, तो इस तरह से यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ पे प्लस हुआ है वहाँ पे माइनस हो जाएगा, यानी कि स्टूडेंट यहाँ पे हो जाएगा यहाँ से six x minus six by x यहाँ पे हो जाएगा student sec theta minus tan theta. तो इस तरह स्टूडेंट यहाँ पे हो जा रहा है six x minus six by x in a bracket sec theta plus minus tan theta. Student यहाँ से हमने कॉमन ले लिया सिक्स, तो ब्रैकेट में आ गया student x minus one by x और यहाँ पे स्टूडेंट ये माइनस है student sec theta minus tan theta. इस तरह से इसके फाइनल रिजल्ट को स्टूडेंट हम इक्वेशन फोर मान लेंगे। अब student multiply the corresponding sides of third and fourth we get. Student यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये ये देख पा रहे हैं ये लाइन स्टूडेंट, ये इक्वेशन थर्ड है, ये स्टूडेंट ये इक्वेशन फोर्थ है। इन दोनों को जिस आर्डर में है उसी आर्डर में हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो स्टूडेंट यहाँ पर देख पा रहे हैं सिक्स का सिक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। यहाँ पे है student x plus one by x हमने रख दिया स्टूडेंट। यहाँ पर स्टूडेंट है x minus one by x, हमने ऐसे ही x minus one by x रख दिया स्टूडेंट इक्वल टू यहाँ पर student sec theta plus tan theta है, हमने रख दिया स्टूडेंट। यहाँ पर sec theta minus tan theta हमने एज it is रख दिया स्टूडेंट। अब सेकेंड स्टेप में हम स्टूडेंट मल्टीप्लाई करेंगे, ये थर्टी सिक्स को हमने एज it is उतार दिया है। यहाँ पर स्टूडेंट दिया हुआ है x plus one by x in other bracket x minus one by x, तो इस तरह से a plus b a minus b, तो student a square minus b square formula होता है, आप जानते हैं। तो इन दोनों का मल्टीप्लाई स्टूडेंट हो जाएगा थर्टी सिक्स तो ऑलरेडी यहाँ पे है ही, इन दोनों का मल्टीप्लाई स्टूडेंट हो जाएगा x square minus one by x square. और वैसे ही यहाँ पे sec theta plus tan theta, sec theta minus tan theta, यानी कि a plus b a minus b, तो ये भी हो जाएगा student sec square theta minus tan square theta. तो स्टूडेंट हम छत्तीस को जो थर्टी सिक्स यहाँ पे दिख रहा है इसे नाइन मल्टीप्लाई फोर कर दे रहे हैं और ब्रैकेट में x square minus one by x square. Student आप पूछना चाहेंगे ये क्यों कर रहे हैं, तो स्टूडेंट यहाँ पे क्वेश्चन में देख पा रहे हैं हमें nine x square minus one by x square की वैल्यू निकालनी है और स्टूडेंट हमें यहाँ पे मिल रहा है थर्टी सिक्स, तो इसलिए हम थर्टी सिक्स को नाइन मल्टीप्लाई फोर कर दे रहे हैं, x square minus one by x square और इधर राइट साइड में है student sec square theta minus tan square theta. Student four को उधर ले जाके डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे बच जाएगा student nine in a bracket x square minus one by x square equal to four इधर था उधर जाएगा तो वन बाई फोर हो जाएगा स्टूडेंट, तो one by four in a bracket sec square theta minus tan square theta. तो इस तरह स्टूडेंट ये क्वेश्चन बड़ा ही इम्पोर्टेंट है। इसी से रिलेटेड हम आपकी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जैसा देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स आपको दे रहे हैं। यह इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट। कल हम नए वीडियो में ट्रिग्नोमेट्री का चैप्टर ट्वेल्व स्टार्ट करेंगे। तो स्टूडेंट यहाँ पे देख पा रहे हैं question number twenty six, if three x equal to cosec theta And three by x equal to cot theta. Find the value of three in a bracket x square minus one by x square. Student यहाँ पे वी आई एम पी लिखा है, यानी कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। स्टूडेंट अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching video. Thank you, have a nice day.